अगर वेलकम बाक डुब्रे इनि मिनिया एंगे होस्तों दोस्त मांची ए अज उसुल आए मैं बाक विछ वारी बड़ी एक्जाम्स में भी सवाल आता है या फिर अगर मैं कहूं कि आप sports teacher है तो शायद कभी आपको job के लिए interviewer आप से ये सवाल पूछ सकता है और वो सवाल है what is our national sport? Well, हम सब लोग बड़े सीना तान के और कॉलर उची करके बता देंगे कि भाई, the national sport says hockey, इतना में नहीं पता Well, but unknown fact is कि hockey हमारा national sport नहीं है Yes, that's the truth Actually, ये बात तब सामने आई जब एक 10 साल की लड़की ने 2012 में एक RTI के तहत एक request file की थी Ministry of Sports में ये जानने के लिए कि actually ये जो national sport जो बताया गया है कि hockey है इसका कोई तो written document होगा, कोई तो एक दस्तावेज होगा जिसके ओपर ये लिखा गया होगा She wanted a copy of the same But then, जब पूरा research किया गया, सब ढूंडा गया, सारे reports को निकाला गया तब ये पता चला और Ministry of Sports ने ये कहा और ये letter भेजा आईश्वर्या को telling that this particular sport, यहने hockey, is nowhere declared as our national sport या फिर ऐसे था कि hockey ने हमको दुनिया में एक recognition दिलाई थी क्योंकि दुनिया इंडिया को hockey के वज़े से जानने लग गई थी और शाहिद इसलिए हम लोग hockey को अपना sport मानने लग गए वेल ये तो हुआ 2012 में जब ये बात निकली उसके बाद में 2018 में उडिसा के जो Chief Minister थे Mr. Naveen Patnaik उन्होंने एक letter लिखा था नरेंदर मोदी जी के लिए जिसमें उन्होंने ये कहा था कि he urged to Narendra Modi that please make hockey as our national sport और इसलिए शायद उस बात को अभी तक ध्यान नहीं दिया गया है क्योंकि 2020 यानि 2020 में इसी साल January में धुले district के यानि महाराश्च्रों में जो धुले district है वहाँ से एक teacher ने वापिस RTI के तहत एक request डाली थी ये जानने के लिए कि क्या सच में अभी hockey हमारा national sport है या नहीं हमारी जो sports ministry है ना उन्होंने यही कहा कि अभी तक इसके ओपर कोई final decision नहीं लिया गया है well let's go in the past and try and understand कि फिर हम लोग hockey को national game क्यों मानते है so basically ऐसे था ना कि जब pre-independence period में जब इंडिया Britishers के लिए जब खेलती थी ना यहने जब Olympics में India Britishers को represent करती थी तो तब इंडिया ने बहुत सारे medals जीते है 1928 से लेके 1956 तक इंडिया ने बहुत सारे medals जीते है Olympics में जिसमें से 8 gold medals है, 1 silver medal है और 2 bronze medal है 1947 में जब हमको independence मिला तो हमने इस बात को accept कर लिया कि हाँ hockey हमारा national game है बट यह कहीं पे भी clearly बताया नहीं गया था यह सिर्फ हमारा assumption था बट धीरे धीरे इस sports की तरफ जितना लगने वाला infrastructure था जितना लगने वाला खर्चा था यह जब government नहीं दिया जब हमारे infrastructure को update नहीं किया गया यह सारे जब problems आते गए तो automatically हमारा training भी deteriorate होता गया तो हमारा position जो है वो धीरे धीरे गिरता गया so basically hockey is a very expensive game और pre-independence period में British government का जब यह पता चल गया था कि हमारी वज़े से उनको hockey जीतना बहुत आसान था olympics में इसलिए उन्होंने यहां के grounds पे बहुत सारा खर्चा किया क्योंकि जब hockey खेलना होता है जितने भी members है उनके लिए एक stick लगती है और एक turf lawn लगती है या फिर एक normal lawn इतनी बड़ी lawn होनी चाहिए जिसके लिए maintenance cost और sticks की cost भी बहुत ज़्यादा थी बट जैसे ही British government के जाने के बाद में जब हमारी priorities बदलती गई तो हमारे cost हमारे इस spot पे कम लगते गए और इसलिए धीरे-धीरे इस spot से हमारा ध्यान हटते गया और उसी वक्त एक और cheese हुई 1983 में हमने cricket में World Cup जीता और इसलिए धीरे-धीरे hockey से shift होके हम cricket के तरफ मुढने लग है बट still cricket भी हमारा national game नहीं है रादर इंडिया के पास में फिलाल कोई भी national game नहीं है क्योंकि अगर आपको पता हो तो south में board game is one of the famous games north में kabadi is one of the famous games and अगर मैं Bengal side की बात करूँ तो बहाँ पे football एक famous game रहे तो ऐसे इंडिया में इतने सारे varieties है games में इसलिए दर is no particular game which is our national game so please आज के बाद में जो हमने सीखा है हमारी पिछली जनरेशन में सीखा है और जो अब तक हमने हमारे बच्चों को सिखाया है कि hockey is the national game ये concept को बदल दीजे there is no national game that India has so इसलिए प्लीज इस बात को अब ध्यान में रखे that India has no national game hope you have loved this unknown information and if you have loved it please give a big fat thumbs up also let me know how has this known fact helped you and now what are you going to tell your kids which is the national game and why do we have or why don't we have a national game do like, share and subscribe the channel and also please press the bell icon also do remember that I come with my new videos on every Tuesdays and Saturdays so till I come with my new video bye bye